मैं experiment की जो ये वीडियो बना रहा हूं उस पर एक कमेंट आया कि अरे समझो भाइयों, ये व्यूज के लिए ये वीडियो बना रहे हैं। कैसे डिकोड कर लिया यार तुमने इतना इंटेलिजेंटली कि मैं यूट्यूब पे वीडियो व्यूज के लिए डाल रहा हूं। वाह, अगर भाई मुझे यूट्यूब पे वीडियो व्यूज के लिए नहीं डालने होते तो मैं ये वीडियो बनाता और उसको जाके लॉकर में रख देता। ऑब्वियसली व्यूज तो चाहिए मुझे, तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं। तो छोड़िए ये सारी बातें, आज की बात हम जो करने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके कारण जरूर एक बहुत बड़ा निगेटिव इंपैक्ट पड़ चुका है इस वीडियो जिसकी मैं चर्चा करने वाला हूं बच्चों पर। अगर उसको मैंने सही नहीं किया तो शायद हम बहुत बड़ा नुकसान कर देंगे। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं। इस वीडियो में सनी बाबू के साथ एनवी बाबू एक experiment कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने एक बॉल को रखा और उसके नीचे एक उन्होंने शीट रखी और उस शीट को वो धक्का मारेंगे और शीट को धक्का मार के ये बॉल गिरेगी, आगे जाएगी कि वहीं रह जाएगी, इसके बारे में एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं और with the concept of inertia. तो उन्होंने जब इस बॉल को रखा, पहले उन्होंने यहां पर एक हल्की यानी कि पिंग पोंग बॉल को रखा, टेबल टेनिस पिंग पोंग को कहते हैं, पिंग पोंग बॉल को रखा और वो बॉल वहां पे चली गई, बाहर साथ में चली गई, वो वहीं नहीं रह पाई, वो आगे बढ़ गई, जिस इस, इसके साथ, इस दफ्ती के साथ वो आगे बढ़ गई। सेकेंड केस में उन्होंने एक स्नूकर बॉल को, एक बिलियर्ड बॉल को उसके ऊपर रखा और उस बिलियर्ड बॉल को उसके ऊपर रखा और इस बार उन्होंने जब उस वाले दफ्ती के टुकड़े को धक्का मारा तो वो स्नूकर वाली बॉल वही रह गई। तो उन्होंने कहा देखो लोग बेवकूफ बनाते हैं, जब ये experiment करते हैं इनर्शिया का तो वो भारी बॉल रखते हैं क्योंकि भारी बॉल का इनर्शिया ज्यादा है और इस कारण वो वही रह गई और हल्की बॉल जो थी वो आगे चली गई साथ में क्योंकि उसका इनर्शिया कम था। ये बात 18 लाख लोगों ने देखी, 18 लाख लोगों ने देखी और उनको बहुत मजा आया। अगर ये सनी बाबू अकेले ही experiment कर रहे होते तो मैं बात इतनी इंपॉर्टेंस नहीं होती, क्योंकि सनी बाबू को तो कोई सीरियस लेता नहीं होगा। लेकिन NV Sir जो है वो JEE के एडवांस के लिए बड़े मास्टर माने जाते हैं, उन्होंने ये experiment करके दिखाया तो बच्चा इसको बहुत सीरियसली समझता होगा। मैं कोई please, my aim is not to defame anyone, my aim is to just give enlightenment, lightning करना सोसाइटी में कि जबरदस्ती गलत इंफॉर्मेशन ना दे, उससे बहुत दिक्कत आ जाएगी। तो हुआ क्या कि जब ये experiment इन्होंने कर दिया तो ये experiment 18 लाख बच्चों के साथ साथ एक iit के प्रोफेसर को भी दिखाई दिया। उसका दिमाग खराब हुआ, उसने कहा कि क्या करे भाई इस experiment का। तो उसने एक JEE के में आने वाला एक सवाल इस पे तैयार किया। देखते हैं हम उस सवाल में क्या हो रहा है। Let's see what is happening in that particular question. तो ये सवाल एक ऑब्वियसली काल्पनिक कहानी है पर हो सकता है। एक आईटी के प्रोफेसर ने एक सवाल बनाया। क्या सवाल बनाया? मैं एक वेल है, उस वेल के ऊपर एक फाइनाइट साइज का रेड कलर का एक प्लैंक रखा हुआ है। उस प्लैंक के ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है और इस फाइनाइट साइज प्लैंक के ऊपर वहां से एक फोर्स एफ लगाते हैं, एफ लगाते हैं और एक्सपेरिमेंट करते हैं कि क्या हो रहा है। देखिए एफ बहुत लार्ज लगा रहे हैं सिंप्लिसिटी के लिए, बिकॉज ज्यादा मैथमेटिक्स आएगी तो आपको कम समझ में आएगा, इसलिए मैंने सिंप्लिसिटी के लिए मैंने मान लिया कि वेल और इस प्लेटफॉर्म के, इस प्लैंक के बीच का फ्रिक्शन जीरो है और प्लैंक और इसके बीच में फ्रिक्शन है, क्योंकि वहां अगर फ्रिक्शन ना होता तो कोई भी मास हो वो तो वहीं रह जाता, तो वहां इन दोनों के बीच में फ्रिक्शन है, ऑब्वियसली ये रियल सिचुएशन है। कैलकुलेशन आसान करने के लिए मैंने ऐसा किया और इनके बीच में फ्रिक्शन है। ये एक्सपेरिमेंट दो बार किया गया, इस सवाल में लिखा गया है ये एक्सपेरिमेंट दो बार किया गया, एक बार ब्लॉक ए के साथ किया गया, एक बार ब्लॉक बी के साथ किया गया। जब ब्लॉक ए के साथ एक्सपेरिमेंट किया गया तो ये प्लेटफॉर्म जो था वो आगे निकल गया, ब्लॉक ए वही कुएं में गिर गया। और दूसरे केस में ब्लॉक ए तो दूसरे केस में जब इस एक्सपेरिमेंट को ब्लॉक बी के साथ किया गया तो ब्लॉक बी भी आगे जाकर कहीं गिरा, आगे जाके कहीं गिरा, कुएं में नहीं गिरा। तो ए जो था वो कुएं में गिर गया और बी जो था वो आगे जाकर कहीं गिरा, ये सवाल में लिखा हुआ है। इसके बाद कहा गया आप दोनों केस में जब ए रखा गया और बी रखा गया उनके मासेस का कंपैरिजन कीजिए। तो जितने भी लोगों ने वो वीडियो देखा था, अगर वो JEE के पेपर में देने जाते तो वो वहां पर पक्के से कहते कि ए वही रह गया, नीचे गिर गया और बी आगे गया, यानी ए का इनर्शिया ज्यादा होगा, और वो टिक करके आते ऑप्शन नंबर, इसका आंसर वो टिक करके आ रहे होते कि इसका आंसर है M A greater than M B, क्योंकि ए वही रह गया और बी आगे गया। क्योंकि जिसने भी एक्सपेरिमेंट देखा होगा ऑब्वियसली वो भरोसा रख रहा होगा कि NV Sir के कि भाई इन्होंने सही बात तो बताई होगी, उसने उसने कभी चेक नहीं किया और उसने आंसर दिया। पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसका आंसर है M A greater than M B, यानी यहां पर मास जो है वो M A less than M B, sorry M A का मास कम है, यानी जो गिर गया वो मास कम है, जो आगे गया उसका मास ज्यादा है। तो पांच लाख लोग अगर JEE के उस एग्जाम को इनका वीडियो देखकर गए होते तो उस वीडियो के कारण उन पांच लाख लोगों का सवाल का आंसर गलत आ जाता, और जो लकी लोग होते जिन्होंने ये वीडियो नहीं देखा होता वो इस सवाल का आंसर वेरी फंडामेंटल मैथमेटिक्स से इसका आंसर निकाल सकते थे। तो चलिए अपन समझते हैं कि इसका answer M A less than M B कैसे आया, मास ऑफ ए कम कैसे आया, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो इसको समझने के लिए हम थोड़ा सा एनालाइज करते हैं। जैसे मैंने यहां पर थोड़ा ऊपर उठा के दिखा दिया, अभी वेल हटा दिया, इसको ऊपर थोड़ा उठा के दिखा दिया ताकि हमको दोनों जगह दिखाई दे। अब जब मोशन हो रहा होगा तो यहां पर माना इसका एक्सिलरेशन है ए वन, क्योंकि इसको भी फ्रिक्शन आगे बढ़ाएगा, तो इसका एक्सिलरेशन है ए वन और इसका एक्सिलरेशन जो आगे की तरफ है ए टू।
अगर A2 A1 से बहुत ज्यादा होगा, सिंपल सी बात है, A2 अगर A1 से बहुत ज्यादा होगा तो ये वाला जल्दी से आगे निकल जाएगा और वो जो ब्लॉक है ऊपर का वो नीचे वेल में गिर जाएगा। लेकिन अगर A2 और A1 का डिफरेंस कम होगा तो दोनों ही आगे बढ़ेंगे साथ साथ, क्योंकि नीचे जमीन लगातार बढ़ती जा रही है, वो भी आगे बढ़ रहा है, तो हो सकता है उस कुएं के बाहर गिरे। तो अगर A2 की वैल्यू A1 की वैल्यू से ज्यादा आ रही है, बहुत ज्यादा आ रही है, तो उस केस में ये ब्लॉक जो है वो नीचे गिर जाएगा। तो अब हम A2 और A1 निकालने की कोशिश करते हैं। इसको कहते हैं, कभी भी JEE में बात कर रही है, सवाल Physics में बात करते हैं, तो न्यूटन्स लॉ लगाने के लिए सबसे पहली चीज होती है आपको इफेक्ट डायग्राम बनाना पड़ता है। इफेक्ट मतलब what are the acceleration. Effect diagram में मैंने इसका एक्सेलरेशन A1 और इसका A2 माना है, और अब ये क्लियर है कि वेल में तब गिरेगा जब A2 A1 से बहुत ज्यादा होगा। जितना ज्यादा डिफरेंस होगा A2 और A1 का, A2 जितना ज्यादा A1 से बड़ा होगा उतना उसके वेल में गिरने के चांसेस ज्यादा होंगे। आई होप ये बात तो एकदम सिंपल है और आपको समझ में आ गई। अब देखते हैं A2 और A1 का जो डिफरेंस है वो किस पे डिपेंड करता है। तो इसमें अब हम देखते हैं कि क्या है इसका कॉज डायग्राम। तो यहां पे जब इसको F लगाया गया बहुत लार्ज, तो यहां पे जो इनके बीच का फ्रिक्शन है वो काम करेगा, वो चाहेगा दोनों को साथ रखे, पर F बहुत बड़ा लगाया गया है तो मैं मान रहा हूं कि स्लिपिंग हो रही होगी, ये बहुत तेज निकलेगा, ये तो क्लियर है स्लिपिंग हो रही होगी। तो ऑब्वियसली यहां जो फ्रिक्शन है वो इस व्हाइट वाले ब्लॉक को कहेगा तू आगे चल, तो उस पर म्यू एम जी यानी m is the mass of this block, mu m g का फोर्स आगे की तरफ लगाएगा, और इस नीचे वाले प्लैंक पर ऑब्वियसली म्यू एम जी का फोर्स पीछे लगाएगा। तो अब ये फोर्स हम एकदम सिंपल से दो ही फोर्स है यहां पर, तो A1 A2 की वैल्यू निकालते हैं न्यूटन सेकंड लॉ से। न्यूटन सेकंड लॉ जब मैंने अप्लाई करने की कोशिश की तो न्यूटन सेकंड लॉ से ब्लॉक के लिए, ब्लॉक के लिए हमने इक्वेशन लिखी म्यू एम जी एफ बराबर एम ए वन। तो हमारे पास ए वन की वैल्यू आ गई म्यू जी, ए वन का एक्सेलरेशन आ गया म्यू जी के बराबर, एकदम सिंपल कैलकुलेशन। अगर मैं इस प्लैंक के लिए लिखूंगा तो प्लैंक के लिए लिखूंगा जब मैं, तो प्लैंक के लिए आएगी F minus mu m g is equal to capital M into A two. तो इसका मतलब है ए टू की वैल्यू आ गई F by capital M minus mu small m g by capital M, ये आ गई ए टू। ए टू किसका एक्सेलरेशन है? प्लैंक का। अब मैंने आपसे सिखाया था पीछे, अभी समझाया था मैंने आपको कि A2 और A1 में A2 A1 से जितना ज्यादा बड़ा होगा इसके नीचे गिरने के चांसेस ज्यादा है। तो नीचे गिरने के चांसेस कब ज्यादा है? जब A2 और A1 का डिफरेंस बहुत बड़ा होगा तो इसके नीचे गिरने के, वेल में गिरने के चांसेस ज्यादा है। तो अब हम A2 माइनस A1 की वैल्यू निकालते हैं। A2 वो लिखा है, A1 ये लिखा है, तो A2 माइनस A1 की वैल्यू निकाली, तो A2 माइनस A1 की वैल्यू निकाली F by M minus mu m g by capital M minus mu g. तो ये हमारे पास A2 माइनस A1 की वैल्यू आई। इसमें दोनों experiment में सिर्फ इस ब्लॉक को ए से बी किया गया, उसका मास बदला गया। तो देखते हैं उसके मास की डिपेंडेंस क्या है। क्या आपको ये नंबर तो कांस्टेंट है, ये नंबर भी कांस्टेंट है, इस नंबर को देखते हैं। अगर स्मॉल एम ब्लॉक का मास, अगर स्मॉल एम की वैल्यू ज्यादा होगी, स्मॉल एम की वैल्यू ज्यादा होगी, तो स्मॉल एम की वैल्यू अगर ज्यादा होगी तो ऑब्वियसली ये डिफरेंस जो होगा वो छोटा होगा, यानी भारी ब्लॉक के लिए A2 और A1 क्या अंतर कम होगा, यानी दोनों साथ जाने की कोशिश करेंगे। और अगर ये m की वैल्यू कम होगी, m की वैल्यू कम होगी तो a2 माइनस M A1 की वैल्यू ज्यादा होगी, और a2 माइनस a1 की वैल्यू ज्यादा मतलब इनका डिफरेंस ज्यादा होगा, इसका मतलब ये तेजी से निकलेगा और ये धीरे निकलेगा, तो इसके वेल में गिरने की चांसेस ज्यादा है। अब बात आई ये इस लास्ट कहानी की जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मुद्दा ये हुआ कि आपने कहा कि बढ़िया आपकी मैथ्स तो समझ में आ गई, पर वो तो उन्होंने करके दिखाया है, रियलिटी को आप बदल दोगे क्या? उन्होंने तो करके दिखाया है। उन्होंने दिखाया है कि जो पिंग पोंग बॉल थी वो पिंग पोंग बॉल आगे चली गई और स्नूकर बॉल जो थी वो वही रह गई। तो उनका एक्सपेरिमेंटली वो जो चीज सही कर रहे हैं, आपकी थ्योरी गलत हो सकती है पर जो दिख रहा है वो थोड़ी गलत हो सकता है। तो भाइयों यहां पर जो रीजन था वो एक ऐसी चीज थी जो आपको दिख नहीं रही थी। आपको तो छोड़िए, उनको भी नहीं दिख रही थी जिन्होंने ये बनाया, क्योंकि जब इस, इस, इसको उठा के पीछे खींचा गया तो हवा के जो उसके आसपास की हवा है उसके प्रेशर में सडन चेंज आया, इस कारण से वो पिंग पोंग बॉल आगे गई। अगर इनका हैवी बॉल के चक्कर में ही कहानी थी तो एक काम कर सकते हैं, इस अगर ये experiment वैक्यूम में किया जाता तो ये experiment में ये पिंग पोंग बॉल जो है वो भी वहीं रह जाती, अगर ये experiment हमने यहां किया होता तो। तो दिस इज द वे, ये एक सीरियस डैमेज करने वाला सवाल था जो अगर इसको सही नहीं किया जाता तो पूरी सोसाइटी का, पूरी नस्ल का नुकसान हो रहा होता। इसलिए मैंने कहा कि भाई इसको वीडियो बना ले, नो डिसरिस्पेक्ट टू एनीवन, गलतियां हो जाती है। जब भी आप, मैं एक बात बच्चों से बोलता हूं बेटा कि जो भी सवाल आप कर रहे हैं और जो मैं खुद फॉलो करता हूं, अगर मैं किसी चैप्टर के 10 सवाल सही करता हूं तो 11वें में लथार्जिक नहीं होता हूं, मैं उसको भी उतनी ही ऑनेस्टी से पढ़कर धीरे धीरे जल्दी जल्दी कुछ नहीं कि हाँ ये होता है, ऐसा किया जाता है, ऐसा किताबों में लिखा है, ऐसा लिखा है, मैंने कहा धीरे धीरे एनालाइज करके करो। तो ये अगर आप नहीं करेंगे तो काम नहीं चलेगा। और जब आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर बोलकर इतने सारे लोगों को आप प्रेरित करते हैं, तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि आपका स्टेटमेंट बहुत मैटर करता है, क्योंकि पावर जो है अगर आपके पास आ रही है, दुनिया सुन रही है, तो आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आती हैं जिनको आपको फॉलो करना चाहिए। पावर का मिसयूज हो गया तो सब गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि भारत देश में ये सही गलत से ज्यादा नेता नगरी का सपोर्ट होता है कि मैं इसको फॉलो करता हूं, मैं उसको फॉलो करता हूं, मेरा साबुन तेरे साबुन से तेज है। ये नहीं करते कि हाँ हीरो पसंद है तो मुझे शाहरुख खान पसंद है, चाहे वो घटिया परफॉर्मेंस कर रहा हो चाहे वो अच्छी परफॉर्मेंस कर रहा हो। ऐसे लोग बहुत कम होंगे कि शाहरुख खान इस मूवी में बहुत बढ़िया कर रहा था, यहां इसने बहुत खराब किया। और अब मैं चाहता हूं कि आपको ये लगे तो आप सपोर्ट करिए हमारा, लोगों तक पहुंचाने में हमारी मदद करिए। और अगर आपको लगता है कि हम ये छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट जो कि फंडामेंटली आपको स्ट्रांग बनाते हैं, ऐसे और कॉन्सेप्ट आपके सामने लेकर आए, तो प्लीज कमेंट करें, हमें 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 प्रोत्साहित करें। ये पहली बार लाइफ में मैं ये बात बोल रहा हूं, हमें हमें हम मैं चाहता हूं कि हम भी उन 18 लाख लोगों के दिमाग में जिन्होंने आ, के दिमाग में वो गलत कॉन्सेप्ट चला गया था, कम से कम उन 18 लाख लोगों के दिमाग में वापस से सही कॉन्सेप्ट को पहुंचा सकें। इसके लिए हमें आपकी मदद की जरूरत है। धन्यवाद। आई होप मैंने किसी को हर्ट नहीं किया है। प्लीज कोई भी इस चीज को ईगो में ना ले। Thank you very much and I need your support. Bye सभी को enjoy life if you find it enjoyable.